लोगों ने सत्या नास कर दिया सबसे बड़ी खबर जिस दिन विबेक सिंग को खेसारी लाल यादों से मुलकात होगी उससी दिन से विबेक सिंग की हो जाएगी खेसारी टीम में वापसी बट क्या पता हम दोना भाई जिस दिन मिलेंगे एक साथ तो साथ बहुत चीज़े बदल जाएगी दोस्तों जब से बीबेक सिंग खेसारी लाल यादों के टीम से अलग हुए बीबेक सिंग को जब से अलग किया गया उसके बाद से एक भी एस्टेटिमेंट बीबेक सिंग का सामने नहीं आया था कि आखिर कार क्यों बीबेक सिंग को अलग किया गया कभी भी बीबेक सिंग सोशन मीडिया पिये नहीं पताए अन्तु गतवा बीबेक सिंग बता दिये हैं विडियो में साब तोर पे बीबेक सिंग बुर रहे हैं कि खेसारी लाल यादो किसी अंजान लोग के बहकाबे में आ गए हैं जिसके कारण खेसारी लाल यादो को बड़े भईया बूर हैं बड़े भईया खेसारी लाल यादो हमें अलग कर दिये हैं लेकिन जिस तीन सामने से मुलाकात होगी उसी दिन से 80% दुरियान नस्धिकिया में बदल जाएगी यानि साब तोर पे विवेक सिंग बोल रहे हैं कि जब मुलाकात भायास होगी उसी दिन से हम मेनेजर बन जाएंगे खेसारी लाल यादो का बापसी होगी टीम में खेसारी लाल यादो के टीम में विवेक सिंग का बापसी होगा एक और बहुत बड़ा बा बहुत ऐसे लोग हैं कि हम आदय लोग को चिले चपाथे बोलते हैं बहुत रिस्पेक्टी बहुत की खुशाने लालियादू के टीम में जो तमाम लोग है उनी का हाथ है उसी के कारण भीवेक सिंख हैसारी लालियादू के टीम के उपर गुसा में है और यह साफ थोर पर भीवेक सिंग बोर रहे हैं कि हमने अपने बड़े भाई के लिए कभी भी बुरा काम नहीं किया बाकी कुछ लोग बहका दिये खेसारी लालियादों को जिसके कारिन बहकाबे में आ गए और हमें अलग कर दिये लेकिन जिसतीन सामने से मुलाकात होगी उसी दिन से दुनिया नजदिकिया में बदलने की संभावना है सबसे बड़ी ख़बर वीवेक सिंग वो रहे हैं बाकि वीवेक सिंग खे खिसारी लाल यादों के बारे में बोलते हैं कि वो सब दिन अस्टार्थ हैं हैं और रहेंगे उनके लिए खिसारी लाल यादों के लिए बीवेक सिंग हमेशा बाफादा रहेंगे चाहें मैनेजर रहें या ना रहें सब दिन शम्मान है खिसारी लाल यादों के लिए बीवे प्रवादान